नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों आप सब कैसे हैं? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे लेवल की चल रही होगी। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं VDO RE EXAM को लेकर और इस भर्ती को लेकर बहुत ही ज़बरदस्त बिंदुओं पर इस वीडियो में चर्चा करने वाला हूं। तो भैया अधिक समय वेस्ट ना करते हुए सीधा मुद्दे की बात कर लेता हूं। तो भैया सबसे पहला जो मुद्दा है वो है रिवाइज्ड आंसर की को लेकर कि भैया इसकी जो रिवाइज्ड की है उसको लेकर बहुत सारे यूट्यूबर्स ये बात बोल रहे हैं और मेरे पास बहुत सारे छात्रों ने कमेंट्स भी किए हैं। उन्होंने ये कहा है कि सर क्या ये आंसर की सितंबर में आएगी या अगस्त लास्ट तक आएगी? तो भैया मैंने आपको एक बात पहले ही क्लियर कर दी है कि इसकी रिवाइज्ड आंसर की सितंबर तक किसी भी हाल में नहीं पहुंचेगी। ठीक है, इसकी जो आपकी आंसर की है मैंने आपको बता दिया कि इस बात की पूरी पूरी उम्मीद है कि अगले सप्ताह में, जो सप्ताह आने वाला है सोमवार से, कल से और शनिवार तक, चांस हैं काफ़ी अच्छे कि आपको आंसर की देखने को मिल जाए। 90% चांस है कि जो आने वाला सप्ताह है इसमें आपको रिवाइज्ड आंसर की जो है वो देखने को मिल जाएगी। 90% चांस हैं और बाकी 100% आप मान सकते हैं 25 अगस्त के पहले पहले। मैंने आपको बताया था कि इसकी रिवाइज्ड की पर पूरा जोरों के साथ काम चल रहा है, लेकिन छात्रों के ऑब्जेक्शन बहुत ज़्यादा हैं हर शिफ्ट में, इसी वजह से थोड़ा समय ज़्यादा लग रहा है। बाकी मैंने पता किया है तो पता करने पर यही पता चला है कि अगले सप्ताह में पूरी उम्मीद बनाए रखिए सोमवार से लेकर शनिवार तक। ठीक है, कुछ और नया अपडेट मिलेगा तुरंत आपको बता दूंगा मैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं रिवाइज्ड आंसर की में कितना नंबर का आपको हेर फेर देखने को मिलेगा। तो बहुत सारे छात्रों का ये विचार है कि केवल एक या दो क्वेश्चन का ही आपको अंतर देखने को मिलेगा और ये खबर मार्केट में बहुत सारे यूट्यूबर्स भी फैला रहे हैं और ये भ्रम पैदा कर रहे हैं छात्रों के मन में कि केवल एक या दो क्वेश्चन का ही हर शिफ्ट में अंतर देखने को मिलेगा। यानी कि उनका कहना ये है कि आयोग जब इसकी रिवाइज्ड उत्तर कुंजी देगा तो केवल एक या दो क्वेश्चन में ही आंसर बदलेगा या पूर्ण अंक देगा। तो मैं इस बात को बिल्कुल नकारता हूं सिरे से, ये बात बिल्कुल 100% गलत है। जो भी ये बात बोल रहा है, चाहे वो छात्र बोल रहा हो या कोई यूट्यूब चैनल बोल रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि एक या दो प्रश्नों में ही आपको चेंज देखने को मिलेगा। बिल्कुल 100% गलत है। ठीक है, आपको कम से कम 12 से 16 नंबर का हेर फेर देखने को मिलेगा रिवाइज्ड आंसर की में, क्योंकि मैंने जितना भी विश्लेषण किया है शिफ्ट वाइज ये पाया है कि सबसे ज़्यादा गलतियां जो हैं करीब 8 से 9 प्रश्नों की, वो गलतियां 26 की पहली शिफ्ट में हैं और 7 से 8 प्रश्नों की जो गलतियां हैं वो गलतियां हैं 26 की सेकंड शिफ्ट में हैं। ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। तो कम से कम भैया इस बात की पूरी पूरी उम्मीद है कि 12 से 16 नंबर का आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा पहली वाली की में और रिवाइज्ड आंसर की में, ठीक है। और 27 की सेकंड के अंदर भी काफ़ी क्वेश्चन हैं जिनमें चेंज होगा और 27 की पहली में भी 3-4 सवाल हैं। तो भैया मैंने आपको बता दिया इतना होना ही होना है। और जिस छात्र को मेरी बात पर भरोसा ना हो, रिवाइज्ड आंसर की जल्द आने वाली है, आप देख लेना, मेरी खबर का प्रमाण आपको मिल जाएगा। मेरी खबर कितनी सही होती है इसका प्रमाण मैं आपको बार-बार देता हूं और मुझे देना पड़ता है, ठीक है। ये मेरा काम है और यही बात मैं आपसे बोल रहा हूं कि रिवाइज्ड आंसर की आने दीजिए, खबर का प्रमाण आप सभी को बहुत जल्द मिल जाएगा कि मेरी बात कितनी सही है। 12 से 16 नंबर जो है ना आपको बहुत ज़्यादा लग रहे होंगे, लेकिन भैया इतना चेंज होगा ही होगा, ठीक है, इतना चेंज हर हाल में होना ही होना है। वन दरोगा वाला आपने रिवाइज्ड आंसर की देखी होगी, 8 प्रश्नों पर तो पूरे नंबर थे और 3 आंसर में चेंज था, तो कुल मिलाकर 11 प्रश्नों का चेंज हुआ था, ठीक है। 100 नंबर की परीक्षा में 11 सवाल ऐसे थे जिनमें UPSSSC ने या तो आंसर गलत दिए थे या वो प्रश्न ही गलत थे, ठीक है। और यहाँ आपको मैंने एक एवरेज बताया है कि 12 से 16 नंबर जो है छात्रों के ऊपर नीचे होने वाले हैं। तो भैया बहुत बड़ा बदलाव अभी बाकी है दोस्तों। एक बड़ा बदलाव आप तो इसमें देखने को मिलेगा और उसके बाद आता है नॉर्मलाइजेशन का नंबर। ये जो पॉइंट है ना, इस वाले पॉइंट को भी आपको भूलना नहीं है, ये बहुत ही धमाकेदार बिंदु है दोस्तों। और आपको मैं ये बता दूं, मैंने आपको ये बता रखा है कि 26 की सेकंड शिफ्ट वालों को 17 से 19 नंबर का फ़ायदा देखने को मिल सकता है। और आपको दोस्तों बता दूं, ये जो फ़ायदा है ना 17 से 19 नंबर का, ये और भी बढ़ सकता है, ठीक है, उम्मीद है पूरी पूरी। और मैंने आपको बताया था कि 27 की सेकंड वालों को भी 15 नंबर तक का फ़ायदा देखने को मिलेगा नॉर्मलाइजेशन में, और इससे ऊपर भी हो सकता है, पूरी पूरी उम्मीद रखिए। भैया इस चैनल पर आज तक जो भी आपको बताया गया है, 95% से ज़्यादा सही साबित हुआ है और आपको प्रमाण ऑलरेडी मैं दे चुका हूं, ठीक है। लेकिन जब तक आप प्रमाण नहीं देख लेते तब तक आपको भरोसा होता नहीं है कि मेरी बात सही है या गलत, ठीक है। कुछ दिन रुकिए, सबूत आपके सामने आ जाएगा। बिल्कुल मैं गारंटी से बोलता हूं और अपनी बात पर बिल्कुल कायम हूं आज भी, और अंतिम परिणाम आने तक भी कायम रहूंगा, ठीक है। और ये बात मैं इसलिए बोल रहा हूं कि भैया नॉर्मलाइजेशन में जो आपके नंबर बढ़ने की प्रक्रिया है वो 17 से 19 नंबर से ज़्यादा भी हो सकती है। ये बात भी आपको याद रखनी है। इससे ऊपर भी मामला जा सकता है, तो भैया हल्के में ना लें। 26 सेकंड और 27 सेकंड शिफ्ट, ये पेपर अपने आप में बहुत ही ज़बरदस्त थे, ठीक है। देखिए, ना तो मैंने पेपर दिया, ना मैं किसी शिफ्ट में था, और ना ही मेरा किसी भी शिफ्ट को लेकर एक विशेष लगाव है, कुछ नहीं है। बस विश्लेषण किया है, रिसर्च करी है, उसके आधार पर निष्कर्ष निकालता हूँ। तो ये दोनों पेपर जो थे अपने आप में बहुत ही भयंकर थे, ठीक है। और जहाँ तक मैंने विश्लेषण किया है, यही पता लगा है कि अकेले जीएस जीएस में ही 30 से 35 नंबर का डिफरेंस है, पहली शिफ्ट में और सेकंड शिफ्ट में 30 से 35 नंबर का, ठीक है। मतलब अगर कोई छात्र 26 की पहली शिफ्ट में है, अगर वो जीएस में 80 नंबर ला रहा होगा तो भैया सेकंड शिफ्ट वाला केवल भैया 45 नंबर लाएगा, इससे अधिक नहीं लाएगा, 45 या 50 तक। तो कम से कम 30 नंबर का डिफरेंस तो भैया आपका जीएस जीएस में ही आ रहा है। तो ये बात बिल्कुल पॉजिटिव रखिए अपने मन में कि भैया जो भी छात्र सेकंड शिफ्ट वाले हैं उनको नॉर्मलाइजेशन में भयंकर विस्फोट देखने को मिलेगा। ये बात मेरी याद रखना, इसलिए मैंने यहाँ लिखी है बातें। गदर टू फिल्म की तरह अभी धमाल होना बाकी है। जिस प्रकार Gadar two film box office पर धमाल मचा रही है, लगातार रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड तोड़ने वाली है, उसी प्रकार आपके रिवाइज्ड आंसर की और नॉर्मलाइजेशन, ये दोनों बिंदु भी इस वीडियो भर्ती में धमाल मचाएंगे। और मेरी बात को याद रखना हमेशा, जब तक आपका अंतिम परिणाम ना आ जाए मेरी बात को भूलना मत। दोस्तों, रही बात कट ऑफ को लेकर, कट ऑफ का प्रमाण आपको मैंने दे दिया है, पूरा सबूत दे दिया है कि भैया जितनी कट ऑफ मैंने आज तक बताई हैं सही साबित हुई है, और ये भी सही साबित होगी, जनरल एक सौ पचानवे नंबर। और भैया रही बात रिजल्ट को लेकर, रिजल्ट आपका नवंबर में कन्फर्म मानकर चलिए आ जाएगा, क्योंकि ये भर्ती जो है यूपी ट्रिपल एस सी की प्राथमिकता में बहुत जल्द आ जाएगी, क्योंकि इस भर्ती को लेकर भी काफ़ी यूपी ट्रिपल एस सी को झेलना पड़ा है, सरकार की बहुत किरकिरी हुई है, और ये भर्ती ऑलरेडी पाँच साल लेट हो चुकी है। और यूपी ट्रिपल एस सी कर्मचारी के द्वारा पता करने पर यही पता लगा है कि पुरानी भर्तियों पर काम थोड़ा स्पीड से अब चलेगा।
ठीक है, चाहे इनको नई भर्तियों पर काम स्लो करना पड़े, लेकिन पुरानी भर्तियों पर ये काम तेज करने वाले हैं और अधिक तेज। ठीक है, तो मैं पूरे इस बात की उम्मीद है कि अगस्त लास्ट में इसकी जो है ओ एम आर स्कैनिंग शुरू हो जाएगी और यूपी ट्रिपल एस सी की प्राथमिकता में ये भर्ती आने वाली है। तो भैया बिल्कुल पॉजिटिव रहिए, सब कुछ अच्छा होगा आपका, अगर आपने मेहनत की है तो सब कुछ होगा आपका। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया भैया वीडियो, वीडियो री एग्जाम पर और किसी भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए।